दोस्तों, जब कोई मूवी का टीजर ट्रेलर लेट होने लगता है तो उसमें लीक का डर तो लग ही जाता है। और हाल ही में दोस्तों वैसा ही हुआ। यानी कि दोस्तों, जिस चीज़ का आप लोग इंतज़ार कर रहे थे वो ऑफिशियली तो नहीं आई, बल्कि एक लीक के रूप में आ गई। मैं बात कर रहा हूँ गौर द गॉड बुचर के पहले लुक की। अब यहाँ पे इस इमेज को देख के काफ़ी लोग खुश भी होंगे जो कि क्रिश्चियन बेल के फ़ैन है, और काफ़ी लोग हैरान भी होंगे क्योंकि जो लोग कॉमिक बुक देखे हैं और गौर द गॉड बुचर की शक्ल को जानते हैं उनको ये लुक अजीब लगेगा, पता नहीं क्यों, लेकिन चलिए हम लोग इसे समझ लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग गौर द गॉड बुचर का कॉमिक एक्यूरेट लुक देखेंगे तो कुछ ऐसा दिखता है जिसे देख के ऐसा लगता है कि उसकी नाक नहीं है और उसके जो दांत है वो काफ़ी नुकीले हैं। लेकिन जो ये लीक इमेज आई है वो तो कोई और कहानी बता रही है, क्योंकि ज़रा आप लोग क्रिश्चियन बेल की शक्ल देखिए, ये एग्जैक्टली वैसे लग रहा है। और हालांकि इन्होंने कुछ महीने पहले रिवील कर दिया था कि इनके फेस पे कम से कम सीजीआई का इस्तेमाल होगा और यहाँ पे इनका फेस ऑडियंस को पूरी तरह दिखाई देगा। यानी कि दोस्तों जब कोई भी इंसान कोई विलन के रूप में अपीयर होता है उसमें सीजीआई की ज़रूरत होती है तो हम लोग उस एक्टर को पहचानना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। लेकिन क्रिश्चियन बेल के केस में ऐसा नहीं है और ये हो सकता है इनकी पर्सनल चॉइस होगी। लेकिन यहाँ पे बहुत से लोगों को ये लुक काफ़ी पसंद भी आएगा क्योंकि सिनेमैटिक यूनिवर्स के हिसाब से चीज़ें बदली जा सकती है और जो लोग कॉमिक लवर होंगे उनको ये लुक थोड़ा अजीब लगा होगा। वैसे दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये लुक कैसा लगा, क्या आप इस लुक से खुश है कि नहीं। लेकिन इन सब के अलावा मेरे पास एक दूसरी कमाल की ऑसम अपडेट है, ज़रा ये देखिए। यहाँ पे अभी हाल ही में Thor love and thunder से गॉर द गॉड बुचर का एक्शन फिगर भी लीक हो गया है। और बगल में लोग क्या देखते हैं, कोई गेस कर सकता है? जी हाँ, ये और कोई नहीं बल्कि है ऑल ब्लैक नेक्रोसॉर्ड, जो कि असल में है गॉड ऑफ सिम्बियोट नल की। यानी एक चीज़ तो कंफर्म हो गया है, यहाँ पे गौर के पास ये वेपन तो ज़रूर होगा जिससे आगे जाके वो थॉर का सामना करेगा। लेकिन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे ये आता है कि आगे जाके हम लोग को टीजर ट्रेलर में इसका लाइव एक्शन वर्जन देखने को मिलेगा कि नहीं, क्योंकि अभी तक जितनी भी लीक आई है, चाहे हम लोग बात करें थॉर की, जेन फॉस्टर की या बाकी जितने भी कैरेक्टर की, इंक्लूडिंग ब्रोकन म्योनिर, सब अभी फोटो के रूप में आई है। कोई भी लाइव एक्शन, कोई भी टीजर ट्रेलर अभी नहीं आया है। और यहाँ पे आप लोग को तो पता होगा Thor love and thunder का प्रेस टूर तो कब का शुरू हो गया है और अभी टीजर दिखाई भी नहीं दिया, तो हम लोग बस थोड़ा और वेट करना है। और अब तो मुझे पूरा यकीन हो गया ये सब लीक देखने के बाद कि जो पहला टीजर ट्रेलर होगा उसमें गौर भी अच्छे से अपीयर होगा, जैसा कि थॉर रैग्नारोक के केस में हुआ था। यानी कि जैसे वो लोग हेला को दिखाए थे वैसे गौर को भी दिखाएंगे ताकि वो एक पावरफुल विलन साबित हो। लेकिन अभी तो मैं ये एक मिनी वीडियो बना रहा हूँ, आगे जाके मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा जहाँ पे मैं कुछ और लीक के बारे में बात करूंगा, वो भी जल्दी आपके सामने आएगा। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट, I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपने व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।